निम्नलिखित में से कौन सी संख्या आठ से विभाज्य है? आठ से कोई संख्या कब कटता है? जब अंतिम में तीन ज़ीरो हो या अंतिम तीन अंक आठ से कटता हो। इसके अंतिम तीन अंक को चेक करिए, आठ तिरिक चौबीस सात बचेगा, आठ नमा बहत्तर, विकल्प आंसर हो जाएगा। एक ही ऑप्शन तो चुनना है। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या है जो आठ से विभाज्य है? आठ से वही नंबर कटेगा जिसके अंतिम तीन अंक आठ से कटे। तो देखिए अंतिम तीन अंक तीन सौ बारह, आठ तिरिक चौबीस, आठ नवा बहत्तर। इसको चेक करिए तो आठ तिरिक चौबीस सात बचेगा, अठहत्तर। आठ के पहाड़ा में आपका अठहत्तर नहीं है, नहीं कटेगा। इसके अंतिम तीन अंक को चेक करिए, आठ तिरिक चौबीस सात छिहत्तर नहीं कटेगा, आठ तिरिक चौबीस सात चौहत्तर नहीं कटेगा। यानी हमारा एकमात्र ऑप्शन ए है जो कि आपका आठ से कटने वाला है। डिविजिबिलिटी पता हो तो बड़े आसानी से आप अपने क्वेश्चन का आंसर बता सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा चार और आठ दोनों से विभाज्य है? यानी हमें आठ से ही चेक करना है, क्योंकि जो आठ से कटेगा वह वह तो चार से कटेगा ही। तो आठ से कटने वाला ऑप्शन बताइए, क्या विकल्प सी नहीं होगा? देखिए अंतिम तीन अंक आठ और आठ तिरिक चौबीस, अंतिम तीन अंक आठ चौके बत्तीस, छः बासठ नहीं कटेगा आठ से। इसको इसको चेक करिए, आठ चौके बत्तीस, दो बचेगा बाईस, नहीं कटेगा आठ से। आठ एकम आठ और आठ पंचे चालीस नहीं कटेगा आठ से। अंतिम तीन अंक में आठ से भाग करके देख लीजिए ना, नहीं कट रहा है। तीन ऑप्शन हम लोग हटा दिए, चौथा आंसर हो गया। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या दो तीन पाँच से विभाज्य? भाई दो तीन पाँच तीनों से वही नंबर कटेगा जो दो तीन पाँच के एलसीएम यानी तीस से कटे। तो दो तीन पाँच, पाँच का रूल क्या है? जिसके अंतिम में ज़ीरो या पाँच होगा तो एक विकल्प तो यहाँ पे हटा दिए। आइए इसको चेक करते हैं। दो तीन पाँच, दो से कट रहा है, लास्ट में ज़ीरो है, दो से कट जाएगा। तीन से अंकों को जोड़िए, तीन एक चार पाँच नौ, तीन से भी कट रहा है, पाँच से लास्ट में ज़ीरो है, विकल्प ए हमारा आंसर हो गया। रिपीट कर रहे हैं अपनी बात को, हमें ऐसा संख्या चुनना है जो दो तीन पाँच से कटे। तो दो से यह कट, ऑप्शन ए को चेक करिए, क्या ऑप्शन ए दो से कटेगा? लास्ट में ज़ीरो है, कट जाएगा। तीन से कटेगा, तीन एक चार पाँच नौ अंकों का योग नौ है जो कि तीन से कटने वाली है, इसका मतलब कि तीन से भी कटेगा। पाँच से लास्ट में ज़ीरो है, इसका मतलब पाँच से कटेगा। और आगे चेक करना है, ज़रूरत नहीं है लेकिन चेक कर लेते हैं। इसको देखिए, क्या यह नंबर दो से कटेगा? नहीं कटेगा, दो से वही नंबर कटती है इसके लास्ट में ज़ीरो या सम संख्या हो। ठीक है, इसको चेक करिए, दो से कटेगा आ, लेकिन यह नंबर पाँच से नहीं कटेगा। पाँच से क्यों नहीं कटेगा? क्योंकि पाँच से वही नंबर कटता है जिसके लास्ट में ज़ीरो या पाँच हो। यहाँ देख लीजिए, यह वाला नंबर दो से भी कटेगा, पाँच से भी कटेगा। तीन से चेक करिए, चार दो छः दो आठ, यह आपका तीन से नहीं कटता है। तो यह नंबर जो है वह दो और तीन से तो कट रहा है, दो और पाँच से तो कट रहा है, लेकिन तीन से नहीं। हमें ऐसा नंबर चाहिए जो तीनों से कटे। अगला सवाल देखिए क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या है जो नौ से विभाज्य है? नौ से कटने वाला नंबर, नौ से वही नंबर कटेगा जिसके अंकों का योग नौ से कटती हो। तो देखिए सात सात चौदह, आठ बाईस, तीन पच्चीस और दो सत्ताईस, अंकों का योग सत्ताईस है, यानी यह नंबर आपका नौ से कट जाएगा। हमें क्या चुनना है? नौ से नहीं कटती हो, तो यह तो नौ से कट जाएगा, इसको नहीं चुनना है, नहीं कटती हो। ठीक से देखिएगा इसको, चार नौ तेरह, चौदह चार अट्ठारह, यह भी नौ से कट जाएगा। तीन पाँच आठ, दो दस, पाँच पंद्रह, तीन अट्ठारह, यह भी नौ से कट जाएगा। तो हमारा आंसर तो विकल्प सी हो जाएगा। तीन ऐसा ऑप्शन है जो कि नौ से कटता है। हमें क्या चुनना है? ऐसा ऑप्शन जो नौ से ना कटे। देखिए पाँच चार नौ, तीन बारह, नौ इक्कीस, अंकों का योग इक्कीस है, इक्कीस नौ से नहीं कटते, यानी कि यह संख्या नौ से नहीं कटेगा। आगे बढ़िए।
आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या नौ और ग्यारह दोनों से विभाज्य है? नौ और ग्यारह दोनों से विभाज्य। नौ से चेक कर ले पहले, हाँ सर चेक करते हैं। देखिए एक दो तीन तीन छः चार दस पाँच पंद्रह, अंकों का योग पंद्रह आया, नौ से नहीं कटता है, हटा दीजिए इसको। ऐसा नंबर चुनना है जो नौ और ग्यारह दोनों से कटे, यह नौ से नहीं कट रहा है, ग्यारह से कट भी जाएगा फिर भी हमारा आंसर नहीं होगा क्योंकि दोनों से कटना चाहिए। इसको चेक करिए, दो सात नौ सात सोलह दो अट्ठारह एक उन्नीस उन्नीस आठ सत्ताईस, ये आपका नौ से कटेगा। अंकों का योग कितना आया? अंकों का योग आया है सत्ताईस, अंकों का योग नौ से कटने वाली है, इसका मतलब यह नौ से कटेगा। दो सात नौ सात सोलह दो अठारह अठारह और एक उन्नीस और आठ सत्ताईस। अब हम लोग चेक करेंगे कि क्या यह ग्यारह से कटेगा, तो ग्यारह के लिए अल्टरनेट अंकों को जोड़िए, तो दो और सात नौ, नौ और एक दस, पहले अल्टरनेट का योग दस आया, जो बच गया होगा वह भी अल्टरनेट में, तो सात दो नौ, नौ आठ सत्रह, इन दोनों का डिफरेंस जो है जीरो या ग्यारह का मल्टीपल नहीं है, मतलब यह ग्यारह से नहीं कटेगा। नौ से तो कटती है, ग्यारह से नहीं। इसको चेक करिए, एक आठ नौ, एक दस, नौ उन्नीस और नौ अट्ठाईस, आठ कितना छत्तीस, नौ से कट जाएगा। अंकों का योग छत्तीस है मतलब नौ से कटेगा। ग्यारह से चेक करते हैं, अल्टरनेट अंकों को जोड़िए, एक और एक दो, दो और नौ ग्यारह, आगे नहीं है, पहला अल्टरनेट ग्यारह आया, जो बच गया वह भी अल्टरनेट में होगा, तो आठ नौ सत्रह, सत्रह आठ पच्चीस, इन दोनों का डिफरेंस जो है वह चौदह का आएगा, मतलब यह नंबर आपका ग्यारह से नहीं कट रहा है। तीन ऑप्शन हम लोग अगर चेक कर लेंगे तो चौथे को हम लोग चेक करने के लिए नहीं जाएंगे क्योंकि वह आंसर हमारा हो ही जाएगा। नौ आठ सत्रह एक अट्ठारह, अंकों का योग अट्ठारह, मतलब यह यह आपका नौ से कट जाएगा। ग्यारह चेक करिए तो एक प्लस जीरो एक, एक और आठ कितना हो जाएगा नौ, जो बच गया वह भी अल्टरनेट में होगा, तो जीरो और नौ बचा है, इसका योग नौ होगा। अल्टरनेट अंकों के योगफल का अंतर जीरो या ग्यारह का मल्टीपल आया, मतलब यह नंबर ग्यारह से कट जाएगा। तो ग्यारह से यह नंबर कट रहा है, ठीक है, नौ से कट रहा है, हमें ऐसा ही नंबर चुनना चुनना था जो नौ और ग्यारह दोनों से कटे। अगर क्वेश्चन ऐसे रहता कि ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो निन्यानवे से कटती हो, तो निन्यानवे के लिए भी हम लोग क्या करते हैं, नौ और ग्यारह दोनों से चेक करते, यह नंबर नौ ग्यारह दोनों से कटती है, इसका मतलब निन्यानवे से भी कटेगी। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या पंद्रह से विभाज्य नहीं है? पंद्रह से वही नंबर कटेगा जो तीन से भी कटे। पंद्रह का डायरेक्ट रूल नहीं देखे है ना, तो पंद्रह बनता है किससे, तीन और पाँच से। तो अगर कोई नंबर तीन और पाँच दोनों से कटता होगा वही आपका कितना से कटेगा, पंद्रह से कटेगा, तीन और पाँच दोनों से। तो हम एक नजर देखे पता लग गया सभी ऑप्शन आपका पाँच से कटने वाला है, पाँच जीरो पाँच जीरो, जिसके लास्ट में पाँच या जीरो रहेगा वह तो पाँच से कटेगा ही। तीन से चेक कर लेते हैं, देखिए एक दो तीन, तीन छः चार दस, छः सोलह पाँच इक्कीस, यह वाला नंबर आपका पंद्रह से कट जाएगा। जो कट जाएगा उसको नहीं चुनना है, किसको चुनना है, नहीं कटेगा। इसको चेक करिए, दो तीन पाँच चार नौ छः पंद्रह सात बाईस और पाँच सत्ताईस, यह भी आपका कट जाएगा कितना से, तीन से, अंकों का योग तीन से कट रहा है। दो तीन पाँच चार नौ नौ पाँच चौदह चौदह सात इक्कीस, यह भी आपका कट जाएगा। तीन से, अंकों का योग इक्कीस है, तीन से कट जाएगा। इसको चेक कर लीजिए आप। आठ तीन ग्यारह, चार पंद्रह, पाँच बीस, सात सत्ताईस और पाँच बत्तीस, अंकों का योग बत्तीस आया। अंकों का योग बत्तीस है, इसका मतलब बत्तीस तीन से नहीं कटती है। तो जिसके अंकों का योग तीन से नहीं कटे, वह नंबर तीन से नहीं कटेगा। पाँच से तो कटती है, लेकिन तीन से नहीं कटती है, इसका मतलब यह नंबर पंद्रह से नहीं कटेगा। सवाल नंबर आठ पे आइए। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या पैंतालीस से विभाज्य है? पैंतालीस से कौन सा नंबर कटेगा? सर, पैंतालीस से वही संख्या कटती है जो पाँच से भी कटे और नौ से भी कटे। जो पाँच और नौ दोनों से कटे तो देख के लग रहा है कि सभी ऑप्शन पाँच से कट रहा है। सबके लास्ट में पाँच है, जिसके भी लास्ट में पाँच होगा वो पाँच से कटेगा। नौ से चेक करना है, कर लीजिए। एक, दो, तीन तीन, छः, चार, दस, पाँच, पंद्रह, यह हमारा आंसर नहीं होगा। पैंतालीस से कटने वाला इस बार चुनना है। पाँच से तो सभी ऑप्शन कट रहा है, यह नौ से नहीं कटा। इसको चेक करिए। एक, दो, तीन तीन, छः, पाँच, ग्यारह, पाँच, सोलह, अंकों का योग सोलह आया। इसका मतलब यह भी आपका नौ से नहीं कटेगा। यहाँ चेक करिए, एक, दो, तीन तीन, छः छः, बारह, पाँच, सत्रह, अंकों का योग सत्रह आया, यह भी आपका नहीं कटेगा। हमारा आंसर विकल्प डी आ जाएगा। एक, दो, तीन तीन, छः, सात, तेरह, पाँच, अट्ठारह, अंकों का योग अट्ठारह है, इसका मतलब नौ से कटेगा। लास्ट में पाँच है मतलब पाँच से कटेगा। यही ऐसा ऑप्शन है जो कि आपका पैंतालीस से विभाज्य है। आगे बढ़िए। निम्न में कौन सी संख्या तीस से विभाज्य है? तीस से विभाज्य है। तीस को ऐसे दो भागों में बांट लीजिए ना, इसका डिविजिबिलिटी आपके लिए आसान हो। तो देखिए, तीस से वही दो नंबर कटेगा जो तीस से भी कटे, तीन से भी कटे और दस से भी कटे। तीन और दस, क्योंकि तीन और दस का एलसीएम तीस हो जाएगा। तो दस से वही नंबर कटता है जिसके लास्ट में ज़ीरो हो, तो सबके लास्ट में ज़ीरो है, तो केवल हमें किससे चेक करना है? तीन से। चेक करिए इसको, तीन चार सात पाँच बारह छः अट्ठारह, यह नंबर आपका तीन से कट जाएगा। दस से कट रहा था, इसका मतलब तीस से कट जाएगा। इसको चेक करिए, दो तीन पाँच चार नौ पाँच चौदह, अंकों का योग चौदह आया, तीन से नहीं कटेगा। चार तीन सात दो नौ एक दस, अंकों का योग दस आया, नहीं कटेगा तीन से। चार पाँच नौ छः पंद्रह सात, पंद्रह सात बाईस, यह भी आपका तीन से नहीं कटता है। हम एक ऐसा ऑप्शन चुनना था जो तीन से कटे। किससे कटे? तीन से कटे, क्योंकि सभी ऑप्शन दस से कटने वाला है। तीस से वही नंबर कटेगा जो तीन से भी कटे और दस से भी कटे, तो दस से तो सभी ऑप्शन कट रहा है, यानी केवल तीन से चेक करना था। आगे बढ़िए, निम्नलिखित में से कौन सा चौवालीस से पूर्णतः विभाज्य है? चौवालीस को दो भागों में बांटेंगे हम। चौवालीस से वही नंबर कटेगा, ठीक है, चौवालीस से वही नंबर, क्या हो रहा है, चौवालीस से वही नंबर कटेगा जो चार से भी कटती हो और साथ में ग्यारह से भी कटती हो। तो चार से देखिए तो क्या सभी ऑप्शन, चार अठे बत्तीस, बारह चौके अड़तालीस, चार दूना आठ, चार तिया बारह, चार से तो सभी ऑप्शन कट रहा है। चार का रूल क्या सीखे थे आप? इसका अंतिम दो अंक चार से कटता हो तो चारों ऑप्शन का अंतिम दो अंक चार से कट रहा है। ग्यारह से चेक करिए, ग्यारह से देखिए तो कौन कौन सा ऑप्शन कट रहा है। जो ग्यारह से कट जाएगा वह चौवालीस से कटेगा, क्योंकि चार से तो कट ही रहा है। तो इसको चेक करते हैं।
एक और पाँच छः छः और तीन नौ, पहले अल्टरनेट का योग नौ आया। जो बच गया वो अभी अल्टरनेट में तो पाँच, दो, सात और दो, नौ। नौ माइनस नौ, ज़ीरो, यानी एक ऐसा ऑप्शन विकल्प ए है जो कि आपका कट रहा है किससे? जो कि आपका कट रहा है ग्यारह से भी और चार से भी। लेकिन चूँकि ऑप्शन किस रूप में दिया है? ऑप्शन जो दिया है वो ऐसा दो दो है, बी और सी, ए और सी, इस तरीके से, ठीक है? तो ए वाला ही हमारा आंसर होगा। तो ए वाला देखिए, इसमें बी और सी को चुना है। इसमें देख लीजिए, डी और डी को चुना है। डी और क्या है इसमें? एक जगह ये होना चाहिए, यह भी हमारा आंसर नहीं होगा। यहाँ पे ए और डी और ए और सी चुना है। आगे बढ़ते हैं। यह नंबर आपका चौवालीस से कट रहा है, इसको चेक करिए। देखिए, एक और पाँच छः छः और चार दस, पहले अल्टरनेट का योग दस, जो बच गया वह भी अल्टरनेट में, तो पाँच दो सात सात और आठ पंद्रह, सेकेंड अल्टरनेट का योग पंद्रह, दोनों का डिफरेंस कितना का आया? पाँच का। यह नंबर आपका नहीं कटने वाला है, ठीक है। आगे चेक करिए, इसको चेक करिए। एक और छः सात, सात और चार ग्यारह, पहले अल्टरनेट का एक योग ग्यारह, जो बच गया वह भी अल्टरनेट में होगा, तो पाँच और नौ चौदह और चार अट्ठारह, ग्यारह और अट्ठारह सात का, यह भी हमारा आंसर नहीं होगा। आगे चलिए इसको चेक करते हैं। यहाँ देखिए क्या है, एक और छः सात, सात और नौ कितना सोलह, पहले अल्टरनेट का योग सोलह, जो बच गया वह भी अल्टरनेट में होगा, तो पाँच नौ चौदह दो सोलह, दोनों का डिफरेंस कितना का आ गया ज़ीरो का, मतलब यह नंबर आपका ग्यारह से कटेगा, चार से तो कट ही रहा था। तो विकल्प ए और डी, यहाँ लग रहा है विकल्प ए और डी था, ठीक है, ए और डी, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा विकल्प डी, यह भी नहीं होगा। दो दो ऐसा ऑप्शन है, यहाँ पे दो दो ऐसा डाटा है जो कि आपका कट रहा है ग्यारह से, एक तो विकल्प ए, दूसरा विकल्प डी, तो आंसर क्या होगा विकल्प डी। आप बोलोगे चेक करना था चौवालीस से, आप चेक किए ग्यारह से, भाई चार से तो सभी ऑप्शन कट रहा है, देख के पता लगा चार से वही नंबर कटता है जिसका अंतिम दो अंक चार से कटे, तो सिर्फ ग्यारह से ही चेक करना था ना, तो ग्यारह से विकल्प ए और डी कट रहा है, मतलब ए और डी ऐसा है जो कि आपका चौवालीस से विभाज्य है। आगे बढ़िए, निम्नलिखित में से कौन सा सत्रह से विभाज्य है? निम्नलिखित में से कौन सा सत्रह से विभाज्य है? सत्रह से विभाज्य, सत्रह से तो काट के देखना पड़ेगा, चेक कर लेते हैं। देखिए सत्रह एकम सत्रह, यहाँ एक बचेगा, सत्रह एकम सत्रह, यहाँ एक बचेगा, यही तो लग रहा है, सत्रह से कट जाएगा ना। देखिए सत्रह एकम सत्रह एक, अट्ठारह, सत्रह एकम सत्रह, विकल्प ए आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, अगला देख लीजिए, के को इस प्रकार ज्ञात कीजिए, के को इस प्रकार ज्ञात कीजिए कि सात अंकों की संख्या यहाँ जो है वो बारह से विभाज्य है। के का हमें ऐसा मान लेना है कि यह नंबर बारह से कट जाए, यानी फाइव वन ज़ीरो, इसके अलावा क्या है थ्री टू थ्री टू और साथ में दो बार के है, और के के स्थान पर हमें एक ऐसा नंबर लेना है कि यह बारह से कट जाए। और बारह से कौन सा संख्या कटता है? बारह से कोई संख्या तभी कटेगा जब वह तीन से भी कटे और चार से भी कटे, तीन से भी कटे और चार से भी कटे, ठीक है। चलिए यहां तक देख लेते हैं।
देखिए, सबसे पहली चीज़ कि यहाँ पे हम क्या नहीं ले सकते हैं? दो नहीं ले सकते हैं। क्यों दो नहीं लेंगे? क्योंकि दो लीजिएगा तो लास्ट का दो अंक क्या होगा? बाईस, यह चार से नहीं कटेगा और बारह से वही कटता है जो चार से कटे। हम लास्ट में जो है यहाँ पे छः भी नहीं ले सकते हैं। क्यों नहीं ले सकते हैं? क्योंकि छः रखिएगा के के स्थान पर तो लास्ट का दो अंक छियासठ हो जाएगा और छियासठ तो चार से कटता नहीं है, देख लीजिए। तो इसका मतलब है कि हम क्या रख सकते हैं लास्ट के दो अंक? या तो चार चार या आठ आठ। तो चार चार रख के देखते हैं। चार चार रखने पर चार से तो कट जाएगा अंतिम दो अंक। तीन से कटता है कि नहीं चेक करते हैं। तो देखिए चार चार आठ, दो दस, तीन तेरह, एक चौदह चौदह पाँच उन्नीस। जब लास्ट का दो अंक हम चार चार लिए, यानी के के स्थान पर जब हम चार रखते हैं तो जो वैल्यू आता है वह आपका चार से तो कटता है लेकिन तीन से नहीं कटता है। तो विकल्प बी भी आंसर नहीं होगा, तो विकल्प सी आंसर। इसके स्थान पर क्या रखेंगे? आठ आठ। अब देख लीजिए के के स्थान पर आठ रखने पर चार से तो कट जाएगा, अंतिम दो अंक चार से कट रहा है। चेक करना है तीन से, तो देखिए आठ आठ सोलह, दो अट्ठारह, अठारह तीन इक्कीस, एक बाईस, बाईस पाँच सत्ताईस, अंकों का योग सत्ताईस आया, मीन्स कि यह तीन से कट जाएगा, तीन से कट जाएगा, चार से कट रहा था मतलब कि यह आपका बारह से कट जाएगा। क्या रखने पे? के के स्थान पर ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या सात, ग्यारह और तेरह से विभाज्य? देखिए किससे चेक करना है? सात से भी, ग्यारह से भी और तेरह से भी। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या सात, ग्यारह, तेरह से विभाज्य है? हम ऐसा करते हैं, पहले यहाँ पे चेक कर लेते हैं सात से ही। ठीक है, इस वाले ऑप्शन में आइए, सात एकम सात तीन बचेगा तीस, सात चौके अट्ठाईस दो, सात इक्कीस एक दस, सात एकम सात तीन, सात चौके अट्ठाईस दो, सात इक्कीस, सात से कट गया। ग्यारह से चेक करिए, एक प्लस जीरो, एक प्लस जीरो प्लस वन कितना हो जाएगा? दो। जो बच गया वह भी अल्टरनेट में है, तो क्या है? जीरो प्लस दो, जीरो दो और जीरो यानी दो, मतलब यह नंबर ग्यारह से भी कट जाएगा। तेरह से चेक करिए, तेरह सत्ते इक्यानवे, नौ बचेगा यहाँ पे, बिरानवे, तेरह सत्ते इक्यानवे, एक बचेगा सौ, तेरह सत्ते इक्यानवे, नौ बचेगा, यह भी आपका कट जाएगा तेरह से। यहाँ पे ऑप्शन ए ऐसा है जो कि सात ग्यारह तेरह सबसे विभाज्य है। सात से काट के देख लीजिए, ग्यारह से चेक कर लीजिए, तेरह से चेक कर लीजिए, सबसे ऑप्शन कट रहा है कौन सा? विकल्प ए। आगे बढ़िए, यदि x और y संख्या 115 एक्स वाई के दोनों अंक है, जैसे कि संख्या 90 से विभाज्य है, तो x प्लस वाई का मान बताइए। 115 एक्स वाई जो है वह क्या है? 115 एक्स वाई में एक्स वाई जो है इसका एक, इसका दो अंक है और यह नंबर कितना से विभाज्य है? 90 से। और 90 से कोई नंबर कब कटेगा? सर 90 से कोई संख्या तब कटता है जब वह 9 से भी कटे और 10 से भी कटे। 9 10 का एलसीएम 90 हो जाएगा। तो 90 से कोई संख्या तभी कटता है जब वह 9 और 10 दोनों से कटे। यहाँ पे बताना है कि x प्लस वाई का मान बताइए, ठीक है, क्या बताना है? X प्लस वाई का मान बताइए। तो एक चीज तो यहाँ पे फिक्स हो गया कि 90 से तभी कटेगा जब y का वैल्यू क्या होगा? जीरो होगा, है ना। ऐसा कोई संख्या नब्बे से विभाज्य है ना तो नब्बे से कब कटेगा? जब y के स्थान पर ज़ीरो रखेंगे, क्योंकि जब तक y ज़ीरो नहीं होगा, ठीक है, जब तक y ज़ीरो नहीं होगा तब तक नब्बे से कटेगा ही नहीं। और बाकी का जो अंक है, बाकी का जो अंक है वह कितना से कटना चाहिए? बाकी का जो अंक है वह आपका आ, कटना चाहिए नौ से। तो यहाँ देखिए एक और एक दो, दो और पाँच कितना, एक और एक दो पाँच सात। X के स्थान पर हम क्या ले कि आपका नौ से कट जाए, तो x के स्थान पर अगर आप दो लेते हैं, ठीक है, एक और एक दो पाँच सात, x के स्थान पर दो लेते हैं तो नौ हो जाएगा, यानी यह नंबर हमारा क्या होगा, नब्बे से कट जाएगा। तो x का मान कितना आ गया दो और y का मान जीरो, तो x प्लस वाई का मान दो प्लस जीरो यानी कितना हो जाएगा, दो प्लस जीरो यानी कि दो ही होगा। ठीक है, सिंपल सा यह क्वेश्चन था। फिर से नब्बे से कोई नंबर तभी कटेगा जो जब वह नौ से भी कटे, दस से भी कटे। दस से कटने का सीधा मतलब है अंतिम अंक जीरो, तो अंतिम अंक फिक्स हो गया। नब्बे से कटता है यह नंबर, इसका मतलब लास्ट का अंक तो जीरो होगा ही। अब जीरो होने से दस से कट गया, नौ से कब कटेगा, जब बाकी का, जब अंकों का योग आपका नौ से कट जाए, तो यह तो जीरो है, एक और एक दो और पांच सात, सात में क्या जोड़े किया नौ से कट जाएगा, दो जोड़ेंगे तो कट जाएगा, तो आंसर विकल्प भी हो गया। आगे बढ़ते हैं। यदि ग्यारह अंकों की एक संख्या जहां k is not equal to p बहत्तर से विभाज्य है, तो थ्री के प्लस टू पी का मान बताइए। जो ग्यारह अंक का संख्या है पहले उसको लिख लेते हैं, क्या है अट्ठासी, इसके साथ है p, इसके अलावा पाँच पचपन चालीस पचासी, पचपन चालीस पचासी, पचपन चालीस पचासी, और इसके अलावा क्या है पचपन चालीस क्या है यहाँ पे पचासी और के और उसके बाद सिक्स है। ठीक है, यह जो नंबर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे अट्ठासी पी पचपन चालीस पचासी के six, k is not equal to p, बहत्तर से विभाज्य है, तो हमें क्या बताना है थ्री के प्लस टू पी का मान। हमें यहाँ बताना है थ्री के प्लस टू पी का मान। तो थ्री के प्लस टू पी का मान हम तब बता पाएंगे जब हमारे पास के और पी दोनों होगा। आइए कोशिश करते हैं। यह वाला बहत्तर से विभाज्य है और बहत्तर से कोई नंबर तभी कटेगा जब वह आठ से भी कटे और नौ से भी कटे। और आठ का रूल क्या कहता है, अंतिम तीन अंक आठ से कटना चाहिए। तो लास्ट का तीन अंक आठ से कटे, इसके लिए के के स्थान पर क्या रखें हम, के के स्थान पर ऐसा कौन सा नंबर रखे एक से जीरो से लेकर के नौ तक में, क्योंकि के एक अंक है ना, तो जीरो से नौ तक का ऐसा कौन सा नंबर रखे कि यह आपका आठ से कट जाए। तो अगर जीरो लेते हैं तो आठ छक्के अड़तालीस, यहाँ क्या बचेगा दो, और दो बचने से काम नहीं चले, दो तो फिर छब्बीस, दो बचने से काम नहीं चलेगा, तीन और ज्यादा बचना चाहिए। तो अगर आप तीन रखते हैं तो आठ छक्के अड़तालीस, यहाँ पे के के स्थान पर अगर आप तीन रखते हैं तो अब देखिए क्या होगा, आठ छक्के अड़तालीस, क्या बचेगा हमारे पास पाँच और छप्पन, आठ सते छप्पन। तो के का मान तो फिक्स हो गया तीन, तो तीन गुना के का मान तो तीन फिक्स हो गया, प्लस आगे दो गुना पी का मान चेक करिए कितना हो सकता है।
आठ से यह नंबर कट गया। अब बाकी जो नंबर बचा है उसको हमें काटना है नौ से। तो नौ से कब कटेगा? जब अंकों का योग नौ से कटे। तो जोड़िए इसको, आठ आठ सोलह, पाँच इक्कीस, पाँच छब्बीस, चार तीस, तीस आठ अड़तीस, पाँच अड़तीस पाँच तैतालीस, तैतालीस तीन छियालीस, छियालीस छः बावन, बावन प्लस पी। देखिए तो यही है कि कुछ और होगा, एक बार चेक करते हैं। छः तीन नौ, पाँच चौदह, आठ बाईस, चार छब्बीस, छब्बीस पाँच इकतीस, पाँच छत्तीस, छत्तीस और आठ कितना होगा? चौवालीस और आठ बावन, बावन प्लस पी आया। अब बावन प्लस पी को हमें काटना है कितना से? नौ से। तो पी के स्थान पर ऐसा कौन सा नंबर रखे कि यह आपका कितना से कट जाए? नौ से कट जाए। तो पी के स्थान पर अगर आप जीरो रखिएगा तो बावन नौ से नहीं कटेगा, एक रखिएगा तो तिरपन नौ, तिरपन को नहीं काटेगा, है ना। अगर आप दो रखते हैं पी के स्थान पर तो चौवन, नौ छक्के चौवन, पी का मान दो हो जाएगा। मतलब पी के स्थान पर दो रखने पर यह नंबर आपका नौ से कट जाता है, तो पी का मान दो हो गया। पी का वैल्यू भी क्लियर हो गया, क्यू का भी। सोल्व करिए, तीन तिया नौ, दो दूना चार, नौ प्लस चार कितना होगा? तेरह। यही आपका आंसर हो गया। ठीक है, जो रूल्स आप सीखे हैं बस उसी के हेल्प से सभी क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग बना रहे हैं। अगले सवाल में आइए, अभी बहुत सारे क्वेश्चन हम लोग को करने हैं। यदि सात अंकों की एक संख्या, क्या है संख्या? फाइव जीरो फोर, संख्या है आपके पास फाइव जीरो फोर और क्या है? Five zero four X five Y, X five Y three, यह नंबर जो है ग्यारह से विभाज्य है, तो एक्स और वाई के योग का कोई एक मान क्या होगा? क्या बोला गया इस बार क्वेश्चन में कि सात अंक का एक संख्या है five zero four X five Y three ग्यारह, फाइव वाई थ्री ग्यारह से विभाज्य है, तो एक्स और वाई के योग का कोई एक मान बताइए। यह नंबर ग्यारह से कटता है। ग्यारह से कोई संख्या कब कटेगा? जब अल्टरनेट अंकों के योगफल का अंतर जीरो या ग्यारह का मल्टीपल, तो अल्टरनेट चेक करिए, पाँच का अल्टरनेट चार, फिर इधर पाँच, फिर इधर तीन, जोड़िए पाँच चार नौ पाँच चौदह तीन सत्रह, पहले अल्टरनेट का योग सत्रह, जो बच गया वह भी अल्टरनेट में उसको जोड़िए, zero plus x plus y यानी एक्स प्लस वाई आया। ठीक है, अब इसका जो डिफरेंस है यह वह या तो आपको जीरो लाना है या फिर ग्यारह का कोई मल्टीपल लाना है। तो इसके लिए x प्लस वाई का मान क्या होना चाहिए? तो x प्लस वाई का मान अगर यहाँ पे पाँच रखिएगा तो सत्रह पाँच जीरो नहीं आएगा, ग्यारह भी नहीं आएगा। अगर सत्रह रखते हैं x प्लस वाई का मान तो सत्रह माइनस सत्रह जीरो आ जाएगा। तो x प्लस वाई का मान हमें क्या लेना पड़ जाएगा? X प्लस वाई का मान हमें लेना पड़ जाएगा सत्रह, क्योंकि सत्रह जब आप रखिएगा ना सत्रह जब आप रखिएगा तो सत्रह माइनस सत्रह ज़ीरो आएगा और अल्टरनेट अंकों के योगफल का अंतर ज़ीरो आएगा, तभी यह आपका ग्यारह से कटेगा। अगले सवाल में आइए। बोला, यदि नौ अंकों की एक संख्या बहत्तर से विभाज्य है तो three x minus two y का मान बताइए। संख्या क्या है हमारे पास? संख्या है एट है, थ्री है, एक्स, इसके अलावा नाइन थ्री सिक्स सेवन, क्या है? Nine three six seven, nine three six seven eight y, यही तो है। यह वाला नंबर बहत्तर से विभाज्य है। बहत्तर से डिविजिबिलिटी रूल्स आपको पता होगा, कटने का नियम अभी देखें आप, बहत्तर से कोई संख्या तभी कटेगा जब वह आठ से भी कटता हो और नौ से भी कटता हो। तो आइए इसको बहत्तर से कटवाते हैं, क्योंकि इसके बारे में बोला है कि यह बहत्तर से डिविजुअल है। तो बहत्तर से कोई संख्या तभी कटेगा जब आठ और नौ दोनों से कटे, और आठ से कटने का रूल कहता है कि अंतिम तीन अंक आठ से कटना चाहिए, तो इसका अंतिम तीन अंक तो आठ से पक्का कटेगा, तभी तो यह बहत्तर से कट रहा होगा। तो वाई के स्थान पर ऐसा कौन सा मान रखे कि यह वाला जो है वह कितना से कट जाए, आठ से। तो देखिए है क्या हमारे पास, आठ नमा बहत्तर, छः बचा है, इधर छः बचा है, यहाँ अगर आप चार लेते हैं वाई के जगह तो छः चार चौंसठ, आठ अठे चौंसठ, कट जाएगा ना आठ से। तो वाई का मान क्लियर हो गया चार। अब एक्स का मान हमें क्लियर करना है, यहाँ तक का नंबर आठ से कट गया तो बाकी का हमें किससे काटना है, नौ से। तो नौ से कोई नंबर तब कटता है जब अंकों का योग नौ से कटे, तो सभी नंबर को जोड़िए, वाई के जगह अब चार, तो चार आठ बारह, सात उन्नीस, छः पच्चीस, तीन अट्ठाईस, अट्ठाईस नौ कितना हो जाएगा? सैंतीस, सैंतीस और तीन चालीस, चालीस और आठ कितना होगा, कुछ गलत तो नहीं कर दिए ना, एक बार फिर से हम कर लेते हैं। देखिए आठ तीन ग्यारह, एक से इसको बाद में जोड़ लेंगे, आठ तीन ग्यारह, नौ बीस, तीन तेईस, तेईस छः उनतीस, उनतीस सात छत्तीस, छत्तीस और आठ हो गया चौवालीस, चौवालीस और चार अड़तालीस प्लस एक्स, अड़तालीस प्लस एक्स जो आया इसके अंकों का योग आया। अभी जो अंकों का योग है इसको हमें काटना है नौ से, और यह नौ से कब कटेगा, जब अंकों का योग नौ से कटता हो। तो पैंतालीस के बाद सीधे चौवन कटता है, तो इसके लिए x का वैल्यू हमें क्या लेना पड़ जाएगा, x के जगह हम छः रखेंगे तभी तो यह आपका नौ से कटेगा। X के जगह अगर आप छः रखिएगा तो अड़तालीस छः चौवन आ जाएगा ना, और चौवन आएगा तभी आपका नौ से कटेगा, क्योंकि नौ से कोई संख्या तभी कटता है जब अंकों का योग नौ से कटे। इसके बारे में बोला गया है कि यह बहत्तर से कटने कटती है। बहत्तर से कोई संख्या कब कटेगा, जब वह आठ और नौ दोनों से कटे। तो आठ से तभी कटेगा यह संख्या जब y के स्थान पर हम चार लेंगे, बाकी का कोई नंबर रख के आप देख लीजिए जीरो से लेकर के नौ तक, y एक अंक का नंबर है, जीरो से लेकर के नौ तक का कोई नंबर अपने मन से डाल के देख लीजिए, नौ से नहीं कटेगा, आठ से नहीं कटेगा। लेकिन चार डालिएगा, देखिए आठ नमा बहत्तर, छह बचेगा, यहाँ चार मिलेगा तभी तो वह आठ से कटेगा, ठीक है। तो x का मान, सॉरी y का मान हमारे पास क्या आ गया था, चार आ गया था। बाकी y के जगह चार रखने पर यह नंबर आठ से आपका कट जाता है।
अब हमें क्या करना है? अब हमें इस पूरे नंबर को कटवानी है नौ से। तो नौ से तभी कटेगा जब अंकों का योग नौ से कटे। तो जब हम अंकों को जोड़े तो देखिए चार, आठ, बारह, सात, उन्नीस, छः, पच्चीस, तीन, अट्ठाईस अट्ठाईस और नौ, सैंतीस, तीन, चालीस, आठ कितना आ गया? अड़तालीस प्लस एक्स आ गया। इसको हमें कटवाना था किससे? नौ से। तो तभी कटेगा जब एक्स के स्थान पर हम छः रखेंगे। अड़तालीस, छः, चौवन, नौ से कट जाएगा। तो x का मान छः हो गया। हमें क्या बताना है? Three x minus two y का मान। क्वेश्चन तो हमारा यही है कि three x minus two y का मान क्या होगा। रखिए तीन गुने एक्स के जगह जो x का मान निकाले हैं, कितना निकाले हैं? छः तो छः रखिए। माइनस दो गुना y के जगह जो y का मान निकाले हैं, y का मान कितना है? चार। यहाँ पे हो गया छः त्रिक अट्ठारह और चार दूना आठ, अट्ठारह में से आठ माइनस करिएगा कितना होगा? दस। आंसर विकल्प बी हो जाएगा। आंसर विकल्प।